Namaskar Dosto, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग एक numerical डिस्कस करेंगे जो कि resonance से संबंधित है, जिसके ऑलरेडी हम लोगों ने तीन वीडियो ऑलरेडी बनाए हुए हैं। ये चौथा problem है। तो देखिए इसमें क्वेश्चन में क्या कहा गया है। In a circuit given below if the value of R is equal to under root L by C. हमें ध्यान रखना है कि आर की वैल्यू कितनी दी है, under root L upon C, ये आर दिया हुआ है। Then prove that the impedance of the circuit is equal to R, यानी कि प्रूव करना है कि जो भी इस circuit का impedance होगा वो किसके बराबर होगा, resistance के बराबर होगा only and is independent of the frequency of the supply. इसका क्या मतलब है, ऑब्वियस सी बात है जो Z होता है वो हमेशा R plus J X के टर्म्स में होता है, और ये जो X होता है वो या तो XL होगा या फिर आपका क्या होगा, XC होगा। अगर XL होगा तो ओमेगा L, XC होगा तो वन अपॉन ओमेगा C। और ये जो ओमेगा है ये आपके फ्रीक्वेंसी डिपेंडेंट है। ओमेगा क्या होता है, टू पाई एफ होता है। इसका मतलब ये कह रहा है कि फ्रीक्वेंसी इंडिपेंडेंट होना चाहिए, यानी कि कोई भी इमेजिनरी टर्म नहीं होना चाहिए। इसका मतलब क्या होना चाहिए, वो सिर्फ और सिर्फ रियल टर्म होना चाहिए, और सिर्फ और सिर्फ रियल टर्म होना चाहिए, और वो भी किसके बराबर होना चाहिए, आर के ही बराबर होना चाहिए। यही प्रूफ करना है हमको। देखिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, हम यहाँ पे एज्यूम करेंगे ये दो पैरेलल ब्रांच हैं, तो हम एज्यूम कर लेते हैं कि ये जो आपका आरएल ब्रांच है इसका impedance होगा ZL और जो आरसी ब्रांच है इसका impedance होगा ZC। तो देखिए हमें क्या मिलेगा, ZL is equal to R plus J times XL। अब यहाँ numerical वैल्यू नहीं दी है तो हम कुछ कर भी नहीं सकते हैं, ठीक है। और इसलिए अब नेक्स्ट है आपका ZC is equal to R minus J X C. यहाँ पे माइनस लगाएंगे क्योंकि कैपेसिटर है, तो इसका हमको ध्यान रखना है, इंडक्टर के साथ प्लस जे, कैपेसिटर के साथ माइनस जे। अब ये दोनों निकाल लिया, और ये दोनों कैसे हैं, पैरेलल में हैं, तो पैरेलल में हैं तो टोटल impedance कितना हो जाएगा, अगर टोटल impedance को हम Z से रिप्रेजेंट करते हैं तो आ जाता है ZL parallel ZC, ZL parallel ZC। अब इसको फॉर्मूला लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, ZL into ZC upon ZL plus ZC। तो ये हमें मिल जाएगा। अब यहाँ पे हमको numerical वैल्यूज अगर होती तो हम रख देते, अब नहीं है तो हमको डायरेक्ट रखना पड़ेगा। अगर numerical वैल्यूज होती तो हम इनको ज़रूर पोलर में कन्वर्ट कर लेते, लेकिन वो नहीं है तो हम जैसी हैं वैसे ही करके काम करेंगे तो हमारा काम आसानी से होगा। तो देखिए क्या हो जाएगा, R plus J X L into R minus J X C, हाँ, जेड एल और जेड सी की वैल्यू रख दी, अपॉन दोनों को ऐड करना है, तो ऐड करोगे तो आर से आर जुड़ जाएगा, तो कितना हो जाएगा टू आर प्लस जे इसमें से कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे आएगा एक्सएल माइनस एक्स सी। तो इस तरीके से हमको ये वैल्यू मिल जाएगी। अब हम इसको ऊपर जो न्यूमरेटर है इससे क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। तो अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो देखिए क्या मिलेगा हमको, आर से आर को मल्टीप्लाई करोगे तो R square plus J XL को मल्टीप्लाई करोगे आर से तो आ जाएगा जे आर एक्स एल, फिर आर को एक्सी से करोगे जे टाइम्स में तो आएगा माइनस का आर जे एक्स सी, फिर इन दोनों टर्म को करोगे तो आएगा आपका minus J square XL into XC upon two R plus J times XL minus XC. अब इसके बाद आगे अगर आप देखें ध्यान से तो जो भी रियल टर्म्स हैं उनको एक साथ और इमेजिनरी को अलग कर लेंगे। तो देखिए क्या मिलेगा आपको, यहाँ पर रियल टर्म में देखिए तो क्या बच रहा है, आर का स्क्वायर, और यहाँ पर ये जो जे स्क्वायर का टर्म है मैं इसको अलग से यहाँ पे आपको लिख के दिखा रहा हूँ। देखिए ये जे स्क्वायर है तो J square XL into XC, इसको क्या लिख सकते हैं, जे स्क्वायर का वैल्यू हो गया minus one XL into XC. तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे आएगा minus XL into XC, ultimately आएगा माइनस एक्सएल इंटू एक्सी, और यहाँ पे ऑलरेडी माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो हम इसको लिख सकते हैं एक्सएल इंटू एक्सी प्लस का प्लस, यहाँ पे जे कॉमन ले ले, और आप देखिए तो यहाँ पे हमारा आर भी कॉमन हो जाएगा ना, यहाँ आर भी कॉमन, तो आर मैं इधर लिख लूंगा तो यहाँ पे आ जाएगा XL minus XC into R divided by two R plus J times XL minus XC. अब ये टर्म आ गया। अब आपको ये भी ध्यान रख के रखना है कि न्यूमेरिकल में कहा गया है कि हमें प्रूफ करना है कि z की जो वैल्यू होगी वो किसके बराबर होगी, r के बराबर होगी, और r की वैल्यू ऑलरेडी ये दे रखा है under root L by C के बराबर, यानी कि हमें इसको भी ध्यान रखना है कि हमें प्रूफ क्या करना है। तो आप देखो अगर हमारा यह डिनोमिनेटर में क्या हमारा कुछ मिलता जुलता है तो आर है यहाँ पर ना, आर अगर यहाँ से हम निकाल लें तो J times XL minus XC आ जाता है, और यहाँ पर हमें कुछ सोचना पड़ेगा। तो यहीं पे क्या होता है कि अगर आप नहीं ध्यान देंगे तो गलती होगी आपसे और काफ़ी लंबा चला जाएगा ना। लोग क्या करते हैं कि यहाँ आर की value under root L by C रख देते हैं और फिर वो कैलकुलेशन बड़ा होता ही चला जाता है। देखिए तो हमें यहाँ पर क्या करना है, थोड़ा स्मार्टली वर्क करना है। कैसे, आप देखो हमें पता है, लिखेंगे since R is equal to under root L by C, यानी कि हम यहाँ पे कह सकते हैं कि L बाई सी बराबर कितना हो जाएगा, आर स्क्वायर। ये अभी हमें समझ में आ रहा है, यानी कि L by C is equal to R square. अब एक और टर्म है यहाँ पे आप देखो तो एक्सएल इंटू एक्सी, तो एक्सएल इंटू एक्सी को क्या लिख सकते हैं हम, ओमेगा एल अपॉन एक्सी को वन अपॉन ओमेगा सी, तो ओमेगा सी तो सी से ओमेगा से ओमेगा क्या होगा, कट जाएगा और ये आ जाएगा L upon C, L upon C. और हमें पता है एल अपॉन सी की वैल्यू किसके बराबर है, आर स्क्वायर के बराबर है, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, आर स्क्वायर के बराबर। यानी कि जहां पर भी एक्सएल इंटू एक्सी है उसकी जगह पे हम क्या रख सकते हैं, आर स्क्वायर रख सकते हैं। तो जैसे ही हम ऐसा करेंगे, अब देखिए आप क्या होगा, इसमें क्या परिवर्तन आएगा। तो हम लिखेंगे so Z is equal to R square plus R square plus J times XL minus XC into R upon two R plus J times XL minus XC, ये टर्म हमको मिल रहा है। अब आप देखो तो न्यूमरेटर में आर कॉमन है, आर कॉमन है और ये जो है वो दोनों जुड़ जाएंगे, तो हमें क्या मिलेगा, आर अगर हम कॉमन ले लें तो आएगा two R plus J times XL minus XC upon two R plus J times XL minus XC. तो अब आप देखो तो ये वाला जो पूरा टर्म है वो ये टर्म और ये टर्म दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे और बचेगा क्या, सिर्फ वो है आर, यानी कि z की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, आर के बराबर हो जाएगी, जो कि क्वेश्चन में कहा गया है। तो इस तरीके से बड़े आसानी से जो है तीन चार लाइनों में आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो ध्यान रखने वाली यहाँ बात ये थी कि यहाँ हम लोगों ने एक्सएल इंटू एक्सी की वैल्यू जो है कैलकुलेट करके एल बाई सी रखा और वो आर स्क्वायर के बराबर रखा। अगर आप आर की वैल्यू को under root L by C से रिप्लेस कर देंगे तो ये कैलकुलेशन बहुत लंबा जाएगा, आएगा लेकिन लंबा होगा, और पेपर में आपको समय भी बचाना है तो इन चीज़ों का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।